हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपका टीचर Deepak Rawat और आपका ही इंस्टीट्यूट जिसका नाम है Scholar Tutorial का हमने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल बना लिया है। तो आप मेरे को हो सकता है पहले से ही जानते हो जो इस वीडियो को देख रहे हैं या मेरी आवाज़ को सुन रहे हैं, आप जानते हो मेरे को, या फिर हो सकता है कि आप मेरे Deefilmy चैनल के जो मेरा मूवी बेस्ड चैनल है उसके सब्सक्राइबर में से आपने एज अ सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हो, तो आप भी पहले से ही मेरी आवाज़ को जानते हो। और जो स्टूडेंट्स मेरे लिए नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हमारा Scholar Tutorial पंजाब एरिया में लोकेटेड एक इंस्टीट्यूट है जो हम मैथमेटिक्स की मेनली जो है वो तैयारी करवाते हैं। तो आज हम ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए हम एक न्यू टॉपिक शुरू करने वाले हैं। आज से हम शुरू कर रहे हैं और उनका चैप्टर जो कि सबसे ईजी एंड इम्पोर्टेंट चैप्टर है जिसका नाम है मैट्रिसेस, वो हम शुरू करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, पहले हम आज चैप्टर को शुरू करने से पहले मैं आपको चैप्टर के सिलेबस के बारे में बता देता हूँ। इसके सिलेबस के बारे में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि लास्ट ईयर कोविड के कारण जो स्टूडेंट्स अभी एग्जाम देंगे, मतलब कि सेशन 2020-21 के स्टूडेंट्स है जो, उनके लिए काफ़ी टॉपिक इसके डिलीट हो चुके थे। मैट्रिक्स चैप्टर में एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशंस का एक टॉपिक था, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो डिलीट हो चुका था। लेकिन अब जो हमें फ्रेशली 2021-22 के सेशन के लिए सिलेबस के बारे में पता चला है, उसमें वो टॉपिक्स फिर से इंक्लूड कर दिए गए हैं जो लास्ट ईयर डिलीटेड थे। तो इस साल वो एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन मैट्रिक्स की फिर से हमने इंक्लूड कर दी है, मतलब कि हमको फिर से करनी पड़ेगी। तो स्टूडेंट्स, इसलिए अब सिलेबस जो है हमारा काफ़ी वास्ट हो गया है लास्ट ईयर का कंपैरिजन, तो हमको अभी से तैयारी करनी है। तो स्टूडेंट्स, हम अब शुरू करने वाले हैं मैट्रिक्स चैप्टर। तो आपने इस चैप्टर को बिल्कुल ध्यान से समझना है। पहले हम इसके बेसिक्स को समझेंगे। आज हम आपको सिर्फ इसके बेसिक्स करवाएंगे, क्योंकि बिना बेसिक्स के आप इसके बड़े से बड़े जो सम्स हैं वो सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो मैं आज आपको सिर्फ इनके बेसिक्स के बारे में बताऊंगा और बहुत ही ईजी तरीके से मैं आपको समझाऊंगा कि मैट्रिक्स हम किसको बोलते हैं और इसके जो सम है उनको कैसे सॉल्व किया जाता है। तो student let's start. Okay friends, हम मैट्रिक्स को लिखने का तरीका बहुत ही ईजी एग्जाम्पल से सीखेंगे। मैं आपको बताता हूं कि एक मैट्रिक्स को लिखने के लिए हमको एक स्टेटमेंट की ज़रूरत पड़ सकती है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे बताता हूं कि मान लीजिए तीन फ्रेंड्स हैं, F1, F2, F3। अब ये तीनों फ्रेंड्स के पास कुछ बुक्स एंड पेन्स के सेट हैं। हम मान लेते हैं जो हमारा फर्स्ट फ्रेंड F1 है उसके पास 4 बुक्स एंड 5 पेंसिल्स हैं और सेकंड फ्रेंड के पास 5 बुक्स एंड 6 पेंसिल्स हैं। सिमिलरली जो F3 friend है उसके पास 6 बुक्स एंड 7 पेंसिल्स हैं। अगर हम इस स्टेटमेंट को एक टेबुलर फॉर्म में लिखें तो ये हमारे पास एक मैट्रिक्स बन जाता है। इस मैट्रिक्स को अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें हमको दो हॉरिजॉन्टल रोज और तीन वर्टिकल लाइंस दिखाई दे रही हैं। तो इनकी हॉरिजॉन्टल लाइंस को हम नाम देते हैं रोज का। ये हमारे पास फर्स्ट रो है और ये हमारे पास सेकंड रो है। जबकि अगर हम वर्टिकल लाइंस की बात करें तो हमारे पास इसमें C1, C2 and C3 तीन हमारे पास इसमें कॉलम्स हैं। इसका मतलब जो हॉरिजॉन्टल लाइंस होती हैं उनको हम रोज बोलते हैं और जो हमारे पास वर्टिकल लाइंस होती हैं उनको हम कॉलम्स बोलते हैं। ओके, आगे स्टूडेंट्स हम एक जनरल मैट्रिक्स को कैसे लिखा जाता है ये सीखेंगे। मान लीजिए हमारे पास एक ए मैट्रिक्स है और उस ए मैट्रिक्स में हमारे पास two rows R one and R two हैं और उसके two columns C one and C two हैं। अब इस मैट्रिक्स में हम इनके एलिमेंट्स को भी शो करेंगे। तो इसका first element A one one, second element is A one two, then A two one and A two two. अब इसमें जो हमारा ए वन वन एलिमेंट है वो first row and first column को बिलोंग करता है और ए वन टू एलिमेंट है जो वो फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को बिलोंग करता है, जबकि A two one second row और फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट है और लास्टली ए टू टू है जो वो सेकंड रो और सेकंड कॉलम का एलिमेंट है। तो इसका मतलब हम किसी मैट्रिक्स को लिखने के समय उसके एलिमेंट्स की पोजीशन को भी लोकेट कर सकते हैं। जैसा कि हम देख चुके हैं कि एक मैट्रिक्स को लिखने के लिए हमको एंट्रीज यानी कि एलिमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, तो अब हम थोड़ा सा और डिटेल में एलिमेंट्स के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए हमारे पास ए आई जे एक एलिमेंट है, इसमें आई का क्या मतलब है? इसमें आई का ये मतलब है कि जो हमारा ये ए एलिमेंट है वो कौन सी रो को बिलोंग करता है और जे का मतलब है कि ये कौन से कॉलम को बिलोंग करता है। अब हम बात करेंगे किसी भी मैट्रिक्स के ऑर्डर के बारे में। किसी भी मैट्रिक्स के ऑर्डर का क्या मतलब होता है ये हम आपको एक एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करेंगे। मान लीजिए हमारे पास फिर से एक मैट्रिक्स ए है और उस मैट्रिक्स में हमारे पास टू थ्री फोर फाइव एलिमेंट्स हैं। अब हमको देखने से ही पता चल रहा है कि जो ये हमारे पास मैट्रिक्स हैं इसमें हमारे पास two rows and two columns हैं। अब अगर हम इनके रोज और कॉलम को कुछ इस फॉर्म में लिख दें टू बाय टू, तो ये बन जाता है किसी मैट्रिक्स का ऑर्डर। और इसमें टू बाय टू का क्या मतलब है? टू बाय टू का मतलब ये है कि इस गिवन मैट्रिक्स में हमारे पास two rows and two column है और यही इस मैट्रिक्स का ऑर्डर है। जनरली हम इस मैट्रिक्स के ऑर्डर को m क्रॉस एन की फॉर्म में भी लिख देते हैं। इसका मतलब है m का मतलब है कि इसमें नंबर ऑफ रोज कितनी है और n का मतलब है इसमें नंबर ऑफ कॉलम्स कितने हैं।
अब हम एक ऑर्डर ऑफ अ मैट्रिक्स को डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। अगर मान लो हमको पहले से ही दिया गया हो कि एक मैट्रिक्स के जो टोटल एलिमेंट्स हैं वो सिक्स हैं, इसका मतलब उस मैट्रिक्स में सिक्स एलिमेंट्स हैं। अगर उस मैट्रिक्स में सिक्स एलिमेंट्स हैं तो उसका पॉसिबल ऑर्डर क्या हो सकता है? उसका ऑर्डर टू बाय थ्री भी हो सकता है, three to the six, three by two भी हो सकता है, और इसी मैट्रिक्स का ऑर्डर सिक्स बाय वन भी हो सकता है एंड वन बाय सिक्स भी हो सकता है। इसका मतलब अगर हमको किसी भी मैट्रिक्स के टोटल एलिमेंट्स पता हों तो हम उसके ऑर्डर को का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसमें जो नंबर ऑफ रोज़ टू और नंबर ऑफ कॉलम्स थ्री भी हो सकते हैं, या फिर number of rows three and number of columns two हो सकते हैं, या फिर रोज सिक्स एंड कॉलम वन, और ऐसे ही वन रो एंड सिक्स कॉलम भी पॉसिबल है। तो स्टूडेंट्स, इसके आगे जो हमारा टॉपिक है वो टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस है। मोस्टली स्टूडेंट्स या टीचर्स हैं जो वो इसके बाद टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस ही डिस्कस करते हैं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग एज अ टीचर मुझे लगता है कि टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस ज़्यादा जो टाइप्स होने के कारण बच्चे इसमें थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, और जब एक्सरसाइज में वो सम सॉल्व करते हैं तो वो अपने दिमाग में वो टाइप्स को रखते हैं और फिर जो है सम उनसे मतलब कि इतनी जल्दी सॉल्व नहीं हो पाते। इसलिए मैं आज आपको पहले टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस नहीं करवाऊंगा, पहले मैं आपको एक तरीका बताऊंगा कि आप किसी मैट्रिक्स को कैसे कंस्ट्रक्ट कर सकते हो। उसके लिए आपको एक पर्टिकुलर कंडीशन दी गई होगी, मैं वो कंडीशन अभी लिख रहा हूँ तभी आपको समझ में आएगा। मान लीजिए हमने एक टू बाय थ्री का एक मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करना है और उस मैट्रिक्स की हमको एक कंडीशन दी गई है कि मान लीजिए जो उसके एलिमेंट्स हैं उनके लिए कंडीशन है कि उसके आई प्लस जे। अब इस कंडीशन के बेस पर हम ये टू बाय थ्री का मैट्रिक्स है वो जो कैसे कंस्ट्रक्ट करेंगे। पहले हम इस मैट्रिक्स को लिख लेते हैं, जो इसके एलिमेंट्स हैं उनको जर्नल फॉर्म में हम लिखेंगे। अब हम वन बाय वन इस मैट्रिक्स के एलिमेंट्स को लिखेंगे। जैसे मान लीजिए हमारे पास जो ये फर्स्ट एलिमेंट है वो हमारे पास है ए वन वन। इसका मतलब ये है कि इसका जो आई की वैल्यू वो वन है और जे की वैल्यू भी वन है, तो हम क्या करेंगे आई प्लस जे, ये हमारे पास फर्स्ट एलिमेंट तैयार हो जाएगा टू। सिमिलरली जब हम इसका सेकंड एलिमेंट ए वन टू तैयार करते हैं तो अब हमारे पास जो आई की जगह पे हमारे पास वैल्यू तो वन ही रहेगी, बट जो जे है वो हो जाएगा हमारे पास टू। तो टोटल इनका करें अगर हम, हमारे पास जो नेक्स्ट एलिमेंट है वो हो जाएगा थ्री। सिमिलरली ए वन थ्री के लिए हम अब आई की वैल्यू को हम वन ही लेंगे, बट हमारे पास जो जे है वो हमारे पास हो जाएगा थ्री और जो नेक्स्ट एलिमेंट की जो वैल्यू आ जाएगी वो हमारे पास आ जाएगी फोर।
अब नेक्स्ट हमारे पास जो एलिमेंट है वो है A two one, two plus one is equal to three, यानी कि ए टू वन हमारे पास जो एलिमेंट है वो थ्री आ चुका है। और इसके बाद A two two, two plus two is equal to four and A two three, two plus three is equal to five. तो ये हमारे पास सभी एलिमेंट्स की वैल्यूज़ आ चुकी हैं। अब इन वैल्यूज़ को यूज़ करके हम अपनी मैट्रिक्स को कंस्ट्रक्ट कर लेंगे और जो उनकी पोजीशंस हैं वहाँ पे हम ये वैल्यूज़ फिल कर देते हैं। ए वन वन की जगह पे हमारे पास जो वैल्यू आई है वो आई है टू, तो हमारा जो फर्स्ट एलिमेंट है वो बन जाता है टू। ए वन टू की जगह पे हमारे पास जो नेक्स्ट वैल्यू आई है वो है थ्री, तो हम यहाँ पे लिख देंगे थ्री। सिमिलरली ए वन थ्री की वैल्यू हमारे पास फोर, ए टू वन की वैल्यू है थ्री, ए टू टू हमारे पास four and A two three is a five. ये हमारे पास फाइनली एक टू बाय थ्री का हमारे पास एक मैट्रिक्स तैयार हो गया। अब स्टूडेंट्स आप ये समझ चुके हो कि अगर आपको कोई गिवन कंडीशन दी हो आई प्लस जे या फिर आई स्क्वेयर बाय जे या फिर आई स्क्वेयर माइनस जे, तो आप इसमें वैल्यूज़ फिल करके uh, जो है सम कर सकते हो। हमको एक्सरसाइज में भी गिवन है। तो स्टूडेंट्स आज के लिए हम इतना ही करेंगे और मैं आपको बता दूं कि जो मैंने अभी आपको समझाया आप अपनी एक्सरसाइज शुरू कर सकते हो। जैसे आपको नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स अगर पहले से दिए गए हों तो आप उसका पॉसिबल ऑर्डर है जो वो पता कर सकते हो। और इसके अलावा जो मैं हमने सबसे पहले सिलेबस डिस्कस किया था तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उनके जो पीडीएफ फाइल्स हैं उनके लिंक हैं जो वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से कॉपी कर लेना। मैं C B S E plus two का मैथमेटिक्स का सिलेबस और इसके अलावा पंजाब बोर्ड जो PSEB का सिलेबस है प्लस टू का और प्लस वन का दोनों का, वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक कर दूंगा, आप वहां से उनको पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। तो स्टूडेंट्स मेरी वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आगे भी आप हमारे साथ कनेक्टेड रहिए ताकि हम इसके बाद जो मैट्रिक्स चैप्टर है उसकी हम प्रॉपर्टीज़ डिस्कस करेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो पे। Okay students, bye bye and take care.